C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय एक। इसका शीर्षक है, क्या है लंबा, क्या है गोल? पृष्ठ एक से पृष्ठ आठ तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय एक, शीर्षक, क्या है लंबा, क्या है गोल? पृष्ठ एक। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर बाईं ओर एक बालक का चित्र दिखाया गया है। उसके सामने लंबाई में रखी हुई और खड़ी हुई अवस्था में रखी एक चीज़ रखी है, साथ ही एक गोल वस्तु भी रखी है, जो कि इस अध्याय के शीर्षक को सार्थक बनाती हैं। नीचे लिखा है, नाम बताओ। बच्चे अपने मीकू चाचा को बहुत प्यार करते हैं। वे रोज उनके साथ खेलते हैं। आज उन्होंने अपने थैले में तरह-तरह की चीज़ें रखी हैं। खेल है नाम बताओ। इस पृष्ठ पर बीच में एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें मीकू चाचा बिल्कुल बीच में बैठे हुए हैं और उनके पीछे खड़ी हुई एक बच्ची उनकी आँखों पर पट्टी बांधते हुए दिखाई दे रही है। इसी तरह मीकू चाचा के इर्द-गिर्द छह और बच्चे खड़े हुए हैं। उनमें से एक बच्ची एक थैले में हाथ डाल रही है। पीछे खड़ा हुआ एक लड़का थाली बजा रहा है। मीकू चाचा के दाईं ओर खड़ी हुई लड़की के हाथ में एक बोतल नुमा चीज़ है। मीकू चाचा आँखों पर पट्टी बांधती हुई लड़की से कहते हैं, तुम्हें सोचकर बताना है कि मेरे हाथ में क्या है। मैं तुम्हें बताऊँगा वो चीज़ छूने में कैसी लगती है। मीकू चाचा अपना हाथ थैले में डालते हैं। इस पृष्ठ पर नीचे बच्चों की दो टीम्स दिखाई गई हैं। बाईं ओर है टीम ए और दाईं ओर है टीम बी। टीम ए गाना गाती है। आँखें मीचे पता लगाएँ, हाथ से छुएँ और बताएँ, छूने में कैसा जरा बताएँ, हम नाम बताएँ, खेल जीत जाएँ।
पृष्ठ दो। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर मीकू चाचा का चित्र दिखाया गया है। उनकी आँखों पर पट्टी बंधी हुई है और वे थैले में हाथ डालते हुए दिखाई दे रहे हैं। मीकू चाचा कहते हैं, एक छोर नुकीला, दूसरा छोर चपटा, पाइप की तरह गोल, क्या है तोल मोल के बोल? बीच में गुलाबी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। टीम ए कहती है, पेंसिल। क्या तुम भी ऐसा ही सोचते हो? क्यों न तुम मीकू चाचा के सवाल का कोई अलग जवाब सोचो। इस पंक्ति के ठीक साथ में एक लड़की का चित्र दिखाया गया है। वो सोचती हुई नज़र आ रही है। उसके दिमाग में प्रश्न चिन्ह दिखाया गया है। अब टीम ए की बारी है छूकर पता लगाने की। वे गाते हैं, छूने में कैसा जरा बताएँ, नाम बताएँ खेल जीत जाएँ। टीम ए का बच्चा अपना हाथ थैले में डालता है। टीम ए के दूसरे बच्चों को पता लगाना है। क्या तुम उनकी मदद कर सकते हो? इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे टीम ए के एक बच्चे की आँखों पर पट्टी बंधी है और वो थैले के अंदर अपने दोनों हाथ डाले हुए है। वो कहता है, सब तरफ़ से गोलम गोल, ना कोई कोना, ना कोई छोर, हाथ में अपने इसे घुमा लूँ, चाहे तो इसको लुढ़का लूँ, सोचो तो क्या हो सकता है ये? इस पृष्ठ पर सबसे नीचे सलेटी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। नाम बताओ खेल बच्चों को विभिन्न वस्तुओं की आकृतियों को ध्यानपूर्वक देखने तथा उनका वर्णन करने में मदद करता है। वस्तुओं की भौतिक विशेषताओं जैसे किनारे, कोने, चिकनी अथवा खुरदरी सतह अथवा लुढ़कती या खिसकती है आदि के बारे में बातचीत करें। उदाहरणार्थ, माचिस की डिबिया के कोने नुकीले होते हैं और उसे लुढ़काया नहीं जा सकता, जबकि एक प्लेट चपटी होती है तथा उसे लुढ़का सकते हैं।
पृष्ठ तीन। ये खेल तुम अपनी कक्षा में खेलकर देखो। तुम इसे टीम बनाकर भी खेल सकते हो। तरह-तरह की चीज़ें एक थैले में डालो। एक बच्ची की आँख पर पट्टी बाँध दो, वो अपना हाथ थैले में डालेगी। अब उसे बताना यह है कि थैले में पकड़ी चीज़ छूने में कैसी है। टीम के बच्चों को उस चीज़ का नाम बताना है। इस पृष्ठ पर दाईं ओर ऊपर एक पोस्ट कार्ड से एक पुस्तक को उठाने का चित्र दिखाया गया है। इसके ठीक बाईं ओर लिखा है, कितना मज़बूत है पोस्ट कार्ड। एक पोस्ट कार्ड को एक कोने से पकड़ो। अगर तुम उस पर एक किताब रखो तो क्या वो किताब का भार उठा सकता है? पोस्ट कार्ड की जगह तुम कोई दूसरा कोई भी ले सकते हो। अब ये करके देखो। एक, पोस्ट कार्ड को गोल मोड़कर एक पाइप सा बना लो। इस पंक्ति के ठीक साथ में पोस्ट कार्ड का एक चित्र दिखाया गया है। दो, टेप से दोनों मुड़े हुए छोर जोड़ दो। इस पंक्ति के नीचे पोस्ट कार्ड को पाइपनुमा शेप देकर उसे टेप से जुड़ा हुआ दिखाया गया है। तीन, अब इस पर एक किताब रखो। क्या पोस्ट कार्ड उसका भार उठा लेता है? देखो, पोस्ट कार्ड ने कितनी किताबों का भार संभाला है। इस पंक्ति के नीचे इस पृष्ठ पर पाइपनुमा शेप दिए हुए पोस्ट कार्ड के ऊपर दो पुस्तकें रखी दिखाई गई हैं। शिक्षकों के लिए निर्देश। शिक्षक उपलब्धता के आधार पर किसी भी कार्ड से गतिविधि करवाएँ। पृष्ठ चार। जल्दी फटाफट। बच्चे कक्षा में एक गोल घेरे में बैठे हैं। वे इस खेल को खेल रहे हैं और गा रहे हैं। इस पृष्ठ पर बीच में एक घेरा बनाकर कक्षा में बैठे हुए बच्चों का चित्र दिखाया गया है। वे गा रहे हैं, क्या है लंबा, क्या है गोल, जल्दी बोल जल्दी बोल। रीना कहती है, बल्ला लंबा, गेंद है गोल, जल्दी बोल जल्दी बोल। सभी बच्चे गा रहे हैं, क्या है लंबा, क्या है गोल, जल्दी बोल जल्दी बोल।
इस पृष्ठ पर दाईं ओर नीचे मीनू बैठी हुई दिखाई गई है। मीनू कहती है, बोतल लंबी, ढक्कन गोल, जल्दी बोल जल्दी बोल। और इस तरह से खेल चलता रहता है। तुम भी इस खेल को अपनी कक्षा में खेलो। बारी-बारी से एक लंबी और एक गोल चीज़ के नाम बोलो। खेल में जिस चीज़ का नाम एक बार बोल दिया जाए, उसे दोबारा नहीं बोलना है। पृष्ठ पाँच। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है, क्या लुढ़का, क्या खिसका। इसके नीचे लिखा है, चित्र को देखो। पार्क में कुछ बच्चे चीज़ों को लुढ़का रहे हैं और खिसका रही हैं। सबसे ऊपर बाईं तरफ़ एक बच्चा एक पोल पर लेटा हुआ खिसकता हुआ नीचे आ रहा है। उसके ठीक साथ दाईं ओर ऊपर एक बच्चा स्लाइड से खिसकता हुआ नीचे आ रहा है। उसके ठीक नीचे एक बच्चा एक खुले हुए बक्से को रस्सी से बांधकर उसे खिसकाता हुआ ले जा रहा है। उसके नीचे एक बच्चा एक गेंद को लुढ़काता हुआ ले जा रहा है। इस बच्चे के ठीक बाईं ओर एक बच्ची पार्क में गोल गोल लुढ़कती हुई दिखाई दे रही है। नीचे लिखा है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें लुढ़काया जा सकता है और कुछ जिन्हें खिसकाया जा सकता है। कुछ चीज़ें लुढ़क भी सकती हैं और खिसकाई भी जा सकती हैं। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे कैरम बोर्ड खेलते हुए दो बच्चे दिखाए गए हैं। ये दोनों स्ट्राइकर से कैरम बोर्ड के अंदर रखी हुई गीटियों को मार रहे हैं और वे गीटियाँ खिसकती हुई दिखाई दे रही हैं। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे पीले रंग के बक्से में विशेष जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों के परिवेश में जो चीज़ें लुढ़कती या खिसकती हैं, उन पर चर्चा कीजिए। लुढ़कने और खिसकाई जा सकने वाली चीज़ों की आकृतियों पर उनका ध्यान दिलाइए। इनके गुणों और इनके अंतर पर बातचीत कराएँ, जैसे कि किनारे, कोने, चिकनी खुरदरी सतहें लुढ़कती या खिसकती हैं या नहीं।
पृष्ठ छह। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है, अपने चारों ओर की चीज़ों को देखो। नीचे लिखो। इस पृष्ठ पर एक तालिका में तीन शीर्षक लिखे गए हैं। पहले कॉलम में लिखा है, चीज़ें जो लुढ़क सकती हैं। दूसरे कॉलम में शीर्षक लिखा है, चीज़ें जो खिसकाई जा सकती हैं। तीसरे कॉलम में लिखा है, चीज़ें जो लुढ़काई और खिसकाई भी जा सकती हैं। इन तीनों शीर्षकों के नीचे कुछ रिक्त कॉलम दिए गए हैं। इन कॉलमों को भरें। अपना छोटा सा पेड़। एक एक कागज़ लो। इस पंक्ति के ठीक सामने एक कागज़ का चित्र दिखाया गया है। दो, इसे मोड़कर एक पाइप बनाओ। इस पंक्ति के सामने कागज़ को मोड़कर पाइप नुमा शेप दिखाई गई है। तीन, तुम्हारा कागज़ का पाइप देखने में ऐसा लगेगा। गोंद या टेप से इसे चिपकाओ। इस पंक्ति के ठीक सामने दाईं ओर कागज़ को पाइपनुमा शेप देकर उस पर टेप चिपकाई हुई दिखाई गई है। चार, कैंची से कागज़ के इस पाइप के एक छोर को सात या आठ जगह काटो। इस पंक्ति के ठीक दाईं ओर कैंची से पाइपनुमा कागज़ को काटने का चित्र दिखाया गया है। पाँच, काटे हुए कागज़ के सिरों को नीचे की ओर मोड़ो। तुम्हारा अपना पेड़ तैयार है। इसमें रंग भी भर सकते हो। इस पंक्ति के ठीक दाईं ओर कटे हुए कागज़ के वृक्षनुमा चित्र को दिखाया गया है। पहले चित्र में वृक्ष में रंग नहीं भरे हुए हैं, जबकि उसके ठीक साथ वाले चित्र में वृक्ष के तने को मटमैले रंग से और वृक्ष की पत्तियों और शाखाओं को हरे रंग से भरा गया है। पृष्ठ सात। मेरी मीनार सबसे ऊँची। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर तीन बच्चों का चित्र दिखाया गया है। पहला बच्चा बाकी दोनों बच्चों से कहता है, क्यों ना सबसे पहले हम डिब्बियों से मीनार बनाएँ? इस बच्चे के हाथ में कुछ डिब्बियाँ दिखाई गई हैं। चित्र के बीच में जिस बच्चे को दिखाया गया है, वो कहता है, देखते हैं कौन सबसे ऊँची मीनार बनाता है। इस बच्चे के भी ठीक सामने कुछ डिब्बियाँ रखी हुई हैं। इन दोनों बच्चों के दाईं ओर एक बच्ची बैठी है।
उसके ठीक सामने कुछ डिब्बियाँ रखी हैं। वो बच्ची कहती है, मैं सबसे ऊँची मीनार बनाऊँगी। नीचे लिखा है अलग-अलग तरह की चीज़ें जमा करो, जैसे तरह-तरह के डिब्बे, गेंद, रबड़, माचिस की डिब्बियाँ आदि। अलग-अलग चीज़ों का इस्तेमाल कर अपनी मीनार बनाओ, जैसे केवल माचिस की डिब्बियों से या फिर केवल टीन के डिब्बों से। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे बाईं ओर माचिस की एक डिबिया दिखाई गई है। माचिस की ये डिबिया अधखुली है और इसके अंदर माचिस की तीलियाँ दिखाई दे रही हैं। इसके दाईं ओर टीन के तीन बक्से दिखाए गए हैं। नीचे लिखा है, अब एक साथ कई चीज़ों का इस्तेमाल कर मीनार बनाओ, जैसे जूते के डिब्बे, टीन के डिब्बे एक साथ या फिर गेंद और माचिस की डिब्बियाँ एक साथ। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे हरे रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा है, किन वस्तुओं को एक के ऊपर एक रखा जा सकता है और किन्हें नहीं। इस पर कक्षा में एक परिचर्चा कीजिए। किन वस्तुओं की सतह चपटी होती है और किन की नहीं, इसे जानने के लिए बच्चों को प्रेरित कीजिए। उन वस्तुओं के आकारों को वे महसूस कर सकते हैं जो सतह पर स्थिर रहते हैं। दुकानों में साबुन, चाय के डिब्बे तथा टीन को किस तरह से एक दूसरे पर चढ़ाकर रखा जाता है, इस पर चर्चा करें। बच्चे पिट्ठू यानी सात पत्थरों का खेल जैसे खेल से आनंदित होते हैं, जहाँ उन्हें अलग-अलग आकारों के पत्थरों को एक दूसरे पर कम से कम समय में रखना होता है, जबकि दूसरी टीम गेंद के लिए भागती है। पृष्ठ आठ। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है, सिक्कों का खेल। इन्हें अपने सिक्के से करने की कोशिश करो। इस पृष्ठ पर ऊपर सिक्के को एक विशेष तरीके से पकड़ने का चित्र दिखाया गया है। लिखा है, सिक्के को इस तरह से पकड़ो।
सिक्के को घुमाओ, क्या ये गेंद की तरह दिखता है? इस पंक्ति के नीचे इस पृष्ठ पर बीच में एक बच्चा सिक्के को घुमाता हुआ दिखाया गया है। इसके नीचे लिखा है, क्या सिक्का लुढ़कता है? क्या ये खिसकाया जा सकता है? करके देखो, क्या तुम एक रुपए के सिक्के को इस तरह से रिक्त स्थान खड़ा कर सकते हो? रिक्त स्थान। अब इसे दो रुपए और पाँच रुपए के सिक्कों के साथ करने की कोशिश करो। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे दो रुपए और पाँच रुपए के सिक्के के चित्र दिखाए गए हैं। इसी के साथ पंद्रह अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय एक यहाँ समाप्त हुआ।
वाचक बाबला कोचर, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.